ये कहानी मैंने बचपन में एक टेक्स्ट बुक से पढ़ी थी। एक लड़का रहता है, वो बहुत ही अमीर घर से रहता है और वो लड़का हमेशा ऐशो आराम में रहता है, कभी कोई काम नहीं करता, दिन भर बिस्तर पे लेटा रहता है और उसे हर वक्त खाने को अच्छा अच्छा खाना मिलता है, यानी कि उसके पास ऐशो आराम का हर सामान होता है, हर चीज़ मुहैया होती है। तो ऐसे ही बिस्तर पर पड़े पड़े सालों से वो बोर हो गया था और उसे खाने में कोई स्वाद नहीं आ रहा था, कोई मज़ा नहीं आ रहा था, जबकि वो इतना अच्छा खाना खा रहा था, इतना लजीज खाना खा रहा था, फिर भी उसे कोई मज़ा नहीं आ रहा था। तो एक दिन उसके कुछ दोस्त उसको शिकार पे जंगल लेके चले गए। तो शिकार पे, शिकार करते करते, शिकार तो उनको नहीं मिला, लेकिन शिकार करते करते वो लोग बहुत दूर चले गए और वो लड़का अपने दोस्तों से भटक गया। उसके दोस्त कहीं और चले गए, ये कहीं और चले गया। तो बहुत देर तक शिकार ढूँढने के बाद उसे कुछ नहीं मिला और वो लड़का काफ़ी थक गया, क्योंकि बहुत दिन से चला नहीं था, कहीं गया नहीं था वो। तो वो लड़का बहुत ज़्यादा थक गया और वो खाने पीने की तलाश में निकला कि कहीं कुछ मिले तो खाया जाए। तो ढूंढते ढूंढते उसने जंगल के थोड़ी दूर बाहर एक कुटिया पाया, जहाँ पे एक बुढ़िया रहती थी। तो वो उस कुटिया के नज़दीक गया और आवाज़ दिया कि कोई है? तो बुढ़िया बोली कि क्या हुआ? तो बोली कि माई आपके पास कुछ खाने को मिलेगा? तो उस बुढ़िया के पास रोटियाँ थी कुछ और दाल बना हुआ था। तो बुढ़िया ने उसे लाकर उसके सामने रख दिया। जब वो लड़का उस खाने को खाया, सूखी रोटी और दाल को खाया, तो उसे बहुत ज़्यादा टेस्ट लगा, बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगा और बहुत ज़्यादा लजीज लगा। और उसने कहा कि मैंने ऐसा खाना कभी नहीं खाया है, इतना मज़ेदार खाना मैं कभी नहीं खाया। तो दोस्तों आखिर हुआ क्या यहाँ पे? वो लड़का जो इतनी मज़ेदार खाना खाता था, इतना लजीज खाना खाता था, उसे मज़ा ही नहीं आ रहा था और यहाँ पे सिंपल सी दाल रोटी खाने के बाद उसे इतना मज़ा क्यों आया? तो मोरल ऑफ द स्टोरी ये है कि बिना दुख के सुख का मज़ा नहीं आता। उस लड़के को उस खाने में मज़ा क्यों नहीं आ रहा था? क्योंकि वो दिन भर ऐशो आराम में रहता था और हर दिन लजीज खाना खाता था, जबकि कोई काम नहीं करता था, कुछ करता नहीं था और सिंपली बिस्तर पे पड़े पड़े उसको खाना मिल जाता था, सारे ऐशो आराम मिल जाता था, कोई काम नहीं करना पड़ता था, कोई दुख नहीं उठाना पड़ता था, कोई कष्ट नहीं झेलना पड़ता था। और यहाँ पे वो क्योंकि जंगल में शिकार करते करते थक गया था और बहुत ज़्यादा दिक्कतों के बाद जब उसे खाना मिला, बहुत ज़्यादा भूखा होने के बाद जब खाना मिला, तब उसे वो खाना मज़ेदार लगने लगा। ये कहानी आजकल के नौजवानों से बहुत मिलती जुलती है, जो अच्छा खाना खाते हैं, अच्छा पीते हैं, ऐशो आराम में रहते हैं, बट फिर भी उन्हें ज़िंदगी का मज़ा नहीं आता। वो लोग अपने गोल्स को हासिल करना चाहते हैं, गोल्स को पाना चाहते हैं, ऐसे ही आराम से बैठे हुए, आराम से लेटे हुए। बट आपको लगता है कि ऐसे ज़िंदगी का मज़ा आ जाएगा आराम से लेटे हुए, आराम से बैठे हुए और मन की शांति मिल जाएगी? ऐसा कभी नहीं हो सकता। अगर किसी भी इंसान को ज़िंदगी का मज़ा लेना है, ज़िंदगी की असली खुशी और सच्चाई जाननी है और मन का सुकून चाहिए उसे, तो उसको hard work करना पड़ेगा। आप किसी एक मजदूर से जाकर पूछो जो हर दिन काम करता है और रात को आप जाके देखोगे वो कितने आराम से सोता है, उसको कितने सुकून की नींद आती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो दिन भर काम करता है, दिन भर मजदूरी करता है, दिन भर थका हुआ हारा हुआ आता है और खाना खाकर आराम से सो जाता है। क्योंकि वो काम करता है, वो मजदूरी करता है, hard work करता है। बिना hard work के, बिना दुख के आपको सुख का मज़ा ही नहीं आएगा। आपको अगर बिना दुख के सुख दे दिया जाए तो वो सुख आपको अजीब सी लगेगी, वो सुख आपको दिल का सुकून नहीं देगी, चैन नहीं देगी। एक तुर्किश कहावत है कि अगर आप एक अच्छे सेब का मज़ा अगर आपको देखना है तो आपको एक ख़राब सेब चखना पड़ेगा। मतलब कि बिना ख़राब सेब चखे हुए आप ये नहीं बता सकते कि अच्छा सेब का मज़ा कैसा है। उसी तरह से अगर आप hard work नहीं करोगे, मुश्किल काम नहीं करोगे, तो आपको पता नहीं चलेगा कि ज़िंदगी की ज़िंदगी का मज़ा कैसा है, इस ऐशो आराम का मज़ा कैसा है। आजकल के नौजवान बहुत अनरियलिस्टिक गोल सेट कर लेते हैं, बहुत सारे बड़े बड़े गोल सेट कर लेते हैं, बट वो लोग अपने कंफर्ट जोन में रहते हैं, कंफर्ट से बाहर नहीं निकलना चाहते हैं और हर चीज़ में सक्सेस का शॉर्टकट ढूंढते रहते हैं। और इनके इस शॉर्टकट का फ़ायदा उठाकर बहुत सारे लोग अमीर बनते जा रहे हैं। ऐसे ही सक्सेस का शॉर्टकट बताने के लिए बहुत सारे लोग अपने अपने कोर्सेज लॉन्च कर रहे हैं, बहुत सारे लोग अपने अपने प्रोग्राम्स लॉन्च कर रहे हैं और ये लोग उस बहकावे में आकर उनके प्रोग्राम्स को ख़रीद रहे हैं, उनके सक्सेस कोर्सेज को ख़रीद रहे हैं, ताकि मुझे hard work ना करना पड़े और मैं यूँ ही शॉर्टकट लेते हुए सक्सेस को हासिल कर लूँ। बट दोस्तों, हार्श रियलिटी ये है और हार्ड ट्रूथ ये है कि सक्सेस की कोई शॉर्टकट नहीं होती। आपको उस दुख भरे रास्ते में जाना पड़ेगा, उस दर्द भरे रास्ते में जाना पड़ेगा, दर्द को झेलना पड़ेगा, कठिनाइयाँ झेलनी पड़ेगी, दिक्कतें का सामना करना पड़ेगा, तब जाकर जो सक्सेस का मज़ा होगा वो कुछ और अलग ही होगा। आपको बताऊँ, जो सक्सेसफुल लोग होते हैं वो अपने आप पे बहुत प्राउड फील करते हैं, अपने आप पर बहुत फ़ख्र महसूस होता है उन्हें। क्यों होता है आपको बताऊँ? क्योंकि वो लोग बहुत ज़्यादा hard work कर रहे हैं, पहले उन्होंने बहुत ज़्यादा hard work किया है और बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना किया है, तब जाकर उन्हें अपने आप पर फ़ख्र फील होता है कि मैंने इतनी बड़ी बड़ी चीज़ें की हैं, मैंने इतने बड़े बड़े काम किए हैं, मैंने इतनी बड़ी चीज़ें उखाड़ी हैं, तब जाकर मुझे ये सक्सेस मिली है। और उन्हें फ़ख्र होता है कि ये सब चीज़ें मैंने की हैं, इतने hard work मैंने किया है। तो आप अगर सिंपली सक्सेस चाहते हो और दिल और चैन का सुकून चाहते हो तो आपको hard work करना पड़ेगा। और ये जो जर्नी है, कठिनाइयों भरी जर्नी है, मुश्किलों वाला जो जर्नी है, वो आपको तय करना पड़ेगा। मार्क मैनसन अमेरिकन ऑथर है, वो कहते हैं कि happiness comes through सॉल्विंग प्रॉब्लम्स। अगर आप प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते रहोगे तभी आपको हैप्पीनेस मिलेगी। बिना प्रॉब्लम्स को सॉल्व किए आपको हैप्पीनेस नहीं मिल सकती। आपको प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते रहना पड़ेगा। प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, मुसीबतों का सामना करना पड़ेगा। तो जब भी आप मुश्किलों का सामना करोगे तो आपको जो हैप्पीनेस मिलेगी उसका मज़ा ही अलग होगा, उसकी बात ही अलग होगी। डॉक्टर उज्ज्वल पाटनी का एक बहुत ही फेमस फ्रेज याद आता है। डॉक्टर उज्ज्वल पाटनी कहते हैं कि अगर आप जर्नी तय करने को तैयार हो तो मंजिल भी आपको गले लगाने को तैयार है। तो आप मंजिल की परवाह मत करो, मंजिल को एक बार दिमाग में सेट कर लो, उसके बाद जर्नी के पीछे लगो। जर्नी में एंजॉय ढूंढो, जर्नी में मज़ा ढूंढो। जब आप जर्नी में मज़ा ढूंढोगे तो आपको ये दुख और दर्द का एहसास नहीं होगा और आप पार कर लोगे इस जर्नी को और अपने मंजिल को पालोगे। बट आप जर्नी को गले नहीं लगाओगे, जर्नी को हेट करोगे तो आप इवेंचुअली वहाँ तक नहीं पहुँच पाओगे। ये जो बातें मैंने बताई है, ये बात मैं अपने दिल से बता रहा हूँ, और क्योंकि मैं भी आज से कुछ महीनों पहले, आज से एक दो साल पहले मैं भी सक्सेस का शॉर्टकट ही ढूंढ रहा था। मैं हर चीज़ में देख रहा था कि शॉर्टकट रास्ता कहाँ है, सबसे आसान रास्ता कहाँ है, ताकि मैं उसे जल्दी से जल्दी पार कर लूँ और अपने कामयाबी को पालूँ। बट आप जितने आसान रास्ते पे चलोगे आपकी सक्सेस उतनी छोटी होगी। सो ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने ये अपने अंदर ढाल लिया है, मैंने ये अपना Mindset बना लिया है कि मुझे अगर कामयाबी चाहिए तो हार्ड रास्ता चुनना पड़ेगा, आसान रास्ते को त्याग करना पड़ेगा, तभी जाकर कामयाबी मिल सकती है। So that's all from my side दोस्तों। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ये वीडियो उन लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो सक्सेस का शॉर्टकट ढूंढते रहते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए और इतना सपोर्ट करने के लिए थैंक यू सो मच।